नमस्कार दोस्तों, मैं Yogesh Rana. Uttarakhand भाजपा में खेमेबाजी खुलकर सामने आ गई है। भाजपा के दो पूर्व मुख्यमंत्री Trivendra Singh Rawat और Tirath Singh Rawat सीधे सीधे दो बातों पर सवाल उठाकर मुख्यमंत्री Pushkar Singh Dhami की सरकार को कटघरे में खड़ा करते हुए साफ साफ दिख रहे हैं। एक, भ्रष्टाचार को मुद्दा बनाकर वो कह रहे हैं कि मौजूदा समय में भी Uttarakhand में भ्रष्टाचार मौजूद है, और दो, Pushkar Singh Dhami सरकार के कुछ फैसलों पर सवाल उठाकर, इनमें से कुछ मौजूदा सरकार के दौरान के फैसले हैं और कुछ Trivendra Singh Rawat की सरकार के दौरान के फैसले हैं। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल तो यही बनता है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, और यह जो भीतर की खींचतान सतह पर आ गई है, इसके पीछे सबसे बड़ा कारण क्या है। तो इसीलिए सबसे बड़े कारण की तरफ बढ़ने का काम करते हैं, उसको खोजने की कोशिश करते हैं। और इस सवाल के उत्तर तक आने से पहले आप दो बातों पर गौर कर लीजिए। पहली बात, Pushkar Singh Dhami को मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठे हुए करीब नौ माह हुए हैं और इन नौ माह में Pushkar Singh Dhami ने चार काम किए हैं और इन चार काम से एक राजनीतिक संदेश देने की कोशिश की है। मैं यहां पर केवल चार काम की बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि इन कामों के जरिए Uttarakhand में Uttarakhand की भाजपा की और मुख्यमंत्री Pushkar Singh Dhami की और Trivendra Singh Rawat और Tirath Singh Rawat की राजनीति सीधे सीधे प्रभावित होती है। इसीलिए इन चार कामों पर बात जरूरी है। किसी की राजनीति पॉजिटिव तौर पर प्रभावित होती है और किसी की निगेटिव तौर पर। आइए पहले चार काम जान लेते हैं। पहला काम, मुख्यमंत्री बनते ही Pushkar Singh Dhami ने कॉमन सिविल कोड को लेकर काम शुरू करवाया। मैं करवाया इसलिए कह रहा हूं क्योंकि यह सब Delhi में हाईकमान के यहीं से हुआ। मैं मानता हूं कि यह Uttarakhand में भाजपा की राजनीति को साधने की दिशा में किया गया एक काम है। और दूसरा काम, इन नौ माह में मुख्यमंत्री Pushkar Singh Dhami ने एक संदेश Uttarakhand की जनता को देने की कोशिश की और वो यह कि Uttarakhand की मौजूदा सरकार भ्रष्टाचार के खिलाफ कड़े कदम उठा रही है। वो चाहे भर्ती घोटाला हो, विधानसभा में नियुक्तियों का मामला हो, के एस पंवार के संबंधियों से जुड़ी कंपनी से जुड़ा मनी लॉन्ड्रिंग का मामला हो या फिर अन्य कई सारे मामले हो। और तीसरा काम, Uttarakhand में भाजपा को सत्ता में लगातार छह साल हो गए हैं। ऐसा पहली बार हुआ है कि Uttarakhand में सत्ता नहीं बदली है। Uttarakhand के लोगों ने भाजपा को दूसरी बार मौका दिया है लगातार। और आप ध्यान दीजिए, इन छह सालों में से जो पिछली सरकार के पांच साल है उनमें Trivendra Singh Rawat और Tirath Singh Rawat मुख्यमंत्री रहे हैं। हालांकि थोड़ा सा हिस्सा Pushkar Singh Dhami के पास भी आता है, लेकिन मोटे तौर पर कहें तो पिछली सरकार का कार्यकाल Trivendra Singh Rawat और Tirath Singh Rawat का कार्यकाल ही कहा जाएगा। और आप गौर कीजिए, Pushkar Singh Dhami ने भ्रष्टाचार की जांच के जितने मामले खोल दिए उनमें से अधिकतर साल दो हज़ार सोलह से लेकर साल दो हज़ार इक्कीस तक के मामले हैं। यानी Trivendra Singh Rawat की सरकार के कार्यकाल पर कई सारे सवाल बन रहे हैं। वो चाहे नौकरियों में भर्ती का मामला हो या फिर सहकारिता विभाग हो, सहकारिता बैंक से जुड़े मामले हो, वन विभाग से जुड़े हुए मामले हो, के एस पंवार के संबंधियों से जुड़ी कंपनी के मामले हो या फिर और भी कई सारे मामले।
Trivendra Singh Rawat अपने कार्यकाल को जीरो टॉलरेंस का कार्यकाल कहते हैं, लेकिन पिछले नौ माह में यह संदेश साफ साफ जाता हुआ दिखा है कि त्रिवेंद्र सिंह रावत का कार्यकाल भी बहुत ज्यादा ठीक नहीं था। भ्रष्टाचार के मामले में भ्रष्टाचार उस समय पर भी मौजूद था। यह संदेश इन सब मामलों की अब तक की जांच से साफ साफ जाता हुआ दिख रहा है। तो यह तो हुई चार वो बातें जो पिछले नौ माह में Uttarakhand की राजनीति में घटित होती साफ साफ दिखती है, जिनके अपने राजनीतिक मायने। अब सवाल आता है कि आखिर Trivendra Singh Rawat, Tirath Singh Rawat और Pushkar Singh Dhami के बीच जो कोल्ड वार जारी था, जो पर्दे के पीछे की वर्चस्व की खींचतान थी, वो सतह पर सीधे सीधे क्यों आ गई है, क्यों आती हुई दिख रही है? इनमें ऐसा सबसे बड़ा क्या हुआ जिसके कारण त्रिवेंद्र सिंह रावत खेमा सबसे ज्यादा बेचैन हो गया है? आप दो बातों पर गौर कीजिए। एक, जब Uttarakhand विधानसभा में नियुक्तियां और अन्य भर्ती घपले के मामले पर Uttarakhand में घमासान मचा हुआ था, तो त्रिवेंद्र सिंह रावत कांग्रेस के साथ खड़े होकर यह कहते हुए दिख रहे थे कि सीबीआई की जांच करानी चाहिए। वो सीबीआई की जांच के पक्ष में थे और सीधे मुख्यमंत्री Pushkar Singh Dhami पर यह कहते हुए निशाना साधते हुए दिखते थे कि उन्होंने तो अपने कार्यकाल में इस तरह की नियुक्तियों की फाइल वापस लौटा दी थी विधानसभा भर्तियों के मामले को लेकर। यानी उन्होंने अपने बयान से दो बातें साफ की। एक, मैंने फाइल वापस लौटाई थी, यानी कि कुछ नियुक्तियां ये जो है इनमें गड़बड़ियां थी, ये सही नहीं थी, इसीलिए तो मैंने फाइल वापस लौटाई थी। और दूसरी बात, सीबीआई जांच की मांग का समर्थन कर उन्होंने यह संदेश देने का काम किया कि मौजूदा सरकार की जो जांच है वो शक के दायरे में आ सकती है, इसीलिए सीबीआई की जांच करा जा सकती है। उन्होंने कहा कि अगर सरकार, मौजूदा सरकार सीबीआई जांच की अनुशंसा करती है, सीबीआई जांच के लिए करती है, तो ये स्वागत योग्य फैसला है। और दूसरी बात, जब खानपुर के विधायक उमेश कुमार ने त्रिवेंद्र सिंह रावत के औद्योगिक सलाहकार से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में जांच के लिए शासन को चिट्ठी लिखी, तो शासन ने इसकी जांच सीबीसीआईडी को सौंप दी। इस मामले ने एकदम से उस लड़ाई को सतह पर ला दिया जो पिछले कई माह से पर्दे के पीछे चल रही थी। त्रिवेंद्र सिंह रावत ने सीधे मीडिया के सामने आकर इस जांच पर ही सवाल उठा दिए। उन्होंने साफ-साफ कहा कि के एस पंवार से मेरी बात हुई है और उनका इस कंपनी से कोई लेना देना नहीं है। मेरी औद्योगिक सलाहकार जो मेरे रहे उनसे बात हुई है, पहले भी इस मामले की जांच हुई है, लेकिन कोई अनियमितता सामने नहीं आई है, नहीं मिली है। त्रिवेंद्र सिंह रावत ने एक और बात कही जिस पर बहुत ही ज्यादा गौर करने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि कुछ लोग मौजूदा भाजपा की सरकार को अस्थिर करना चाहते हैं। इसके बाद त्रिवेंद्र सिंह रावत फिर मीडिया के सामने आए और उन्होंने बहुत ही साफ-साफ शब्दों में कहा कि अगर भ्रष्टाचार इस तरह से होगा तो राज्य को आगे आने में दिक्कत आएगी। इन सब बातों से जुड़े कुछ वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में शेयर भी किए, वहां पर लिंक दिए। Trivendra Singh Rawat सीधे सीधे Uttarakhand में मौजूद भ्रष्टाचार की बात कर रहे हैं। इसके बाद Tirath Singh Rawat का एक बयान आया। उन्होंने एक इंटरव्यू में बहुत ही साफ साफ और सीधे सीधे दो बातें कही और जो Uttarakhand की मौजूदा सरकार को घेरती हुई दिखती है। उन्होंने एक भ्रष्टाचार पर बात की। उनका यह बयान तो आजकल बहुत ही ज्यादा चर्चा में है। वो 20% कमीशन की बात सरकारी महकमों में कर रहे हैं। और दूसरा, अंकिता भंडारी हत्याकांड को लेकर उन्होंने बहुत ही साफ साफ कहा कि अंकिता हत्याकांड के मामले में लापरवाही हुई है। अब एक बात और जान लीजिए और समझ लीजिए, Dehradun के मेयर सुनील गामा भी Dehradun स्मार्ट सिटी के काम को लेकर भ्रष्टाचार की बात कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने पिछले दिनों एक चिट्ठी Pushkar Singh Dhami को लिखी है। उसमें बहुत ही साफ साफ कहा है कि स्मार्ट सिटी के अब तक के सारे काम की वित्तीय जांच की जानी चाहिए। यानी वो कह रहे हैं कि भ्रष्टाचार हो रहा है, इसीलिए तो वित्तीय जांच की मांग कर रहे हैं। अब इन सब बातों से दो बातें बहुत ही साफ साफ दिख रही है। एक, Uttarakhand की मौजूदा भाजपा सरकार के मुखिया यह संदेश Uttarakhand की जनता को देना चाह रहे हैं कि भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने के लिए हर तरह के प्रयास किए जा रहे हैं और साल 2025 तक प्रदेश से भ्रष्टाचार को पूरी तरीके से मिटा दिया जाएगा। और दूसरी ओर Trivendra Singh Rawat, Tirath Singh Rawat, सुनील गामा यानी Trivendra Singh Rawat खेमा सीधे सीधे यह कह रहा है कि Uttarakhand में इस समय भी बहुत भ्रष्टाचार है। यह Uttarakhand भाजपा के भीतर बन रहे नए समीकरणों की ओर इशारा करती हुई कुछ बातें हैं। अब यह तो पता नहीं यह खींचतान कहां तक जाएगी, लेकिन आखिर में एक और बात कहनी ही चाहिए। सवाल यह उठता है कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि Trivendra Singh Rawat खेमा अचानक से इतना बेचैन हो गया है Uttarakhand में। इसके दो ही जवाब बन सकते हैं मेरी समझ से। आप सहमत हो तो बताइएगा और कुछ अन्य जोड़ना है तो कमेंट के तौर पर अपनी राय जरूर प्रस्तुत कीजिएगा। मेरी समझ से पहली बात, Pushkar Singh Dhami दो बार के विधायक हैं और सीधे मुख्यमंत्री की कुर्सी तक पहुंच गए हैं। इसके बाद मदन कौशिक को किनारे लगाने की घटना हुई है और फिर Uttarakhand भाजपा की नई टीम की घोषणा हुई है। इसके अलावा भी कई सारी घटनाएं हैं, इनमें भाजपा के Uttarakhand के पुराने नेता एक तरफ लगे हुए दिखते हैं। इससे साफ-साफ संदेश जाता है कि Uttarakhand भाजपा के पुराने नेताओं में यह संदेश जाता है कि अब कमान अगली पीढ़ी के हाथ में सौंपी गई है। और इस संदेश से, इस राजनीतिक संदेश के कारण कई लोगों में अपनी राजनीति और अपने राजनीतिक भविष्य को लेकर चिंता बन गई है। यह एक सीधी सी बात है, मोटी सी बात है जो सीधे से समझ में आती है, लेकिन यह खींचतान को सतह पर लाने के लिए पर्याप्त वजह नहीं बन सकती है। यह तो हर एक राजनीतिक पार्टी में होता ही रहता है। वर्चस्व की लड़ाई भीतर चलती रहती है, गुणा भाग चलते ही रहते हैं, और ये तो कांग्रेस में भी होता है, सभी पार्टियों में होता है। इसीलिए खींचतान के सतह पर आने की जो दूसरी वजह है वो बड़ी वजह मैं मानता हूं, और वो है Trivendra Singh Rawat के औद्योगिक सलाहकार रहे के एस पंवार की पत्नी की कंपनी से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले की जांच के आदेश। इसी के बाद Uttarakhand भाजपा Uttarakhand की कांग्रेस की राह पर आती हुई साफ-साफ दिख रही है। यानी भीतर के मतभेद, भीतर की वर्चस्व की खींचतान, वर्चस्व की लड़ाई सीधे सीधे सतह पर आती हुई दिख रही है। आप एक बात पर गौर कीजिए, इस मामले के बाद Trivendra Singh Rawat बहुत ही साफ-साफ कहते हैं कि जो लोग मनी लॉन्ड्रिंग के मामले को उठा रहे हैं वो Uttarakhand में भाजपा की मौजूदा सरकार को अस्थिर करना चाहते हैं। Trivendra Singh Rawat का यह बयान कोई साधारण बयान नहीं है, इसमें बड़ी गहराई है, बड़ी बात है, यह समझने और महसूस करने की बात है, यह एक जरूरत है। Uttarakhand की भाजपा में चल क्या रहा है, ऐसा मैं मानता हूं। नमस्कार, आप बने रहे मेरे साथ।